नमस्ते छात्रों, आपके पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग एक के काव्य खंड में संकलित रीतिकाल के कवि पद्माकर जी के दूसरे पद को इस वीडियो में समझेंगे। इस पद में कवि ने वसंत में होली के आने पर गोकुल की गलियों और प्रकृति में जो सौंदर्य परिवर्तन दिखाई देता है, उसे बड़े मनोरम ढंग से प्रस्तुत किया है। पहले पाठ का वाचन। गोकुल के कुल के गली के गोप गाउन के, जो लगी कछु को कछु बाखत बने नहीं। कहे पद्माकर परोस पिछवारन के, द्वारन के दोरी गुण अवगुण गने नहीं। तो लो चलित चतुर सहेली, याही कोहु कहु, नीके के निचोरे, ताही करत मन नहीं। हो तो श्याम रंग में चुराए चित चोरा चोरी, भोरत तो भोरियो पे निचोरत बने नहीं। पहले कठिन शब्दों का अर्थ को देखते हैं। गोकुल अर्थात गोकुल गाँव, कुल का मतलब परिवार, गोप का मतलब है ग्वाल बाल, गाँव अर्थात गाँव, बाखत बने नहीं का मतलब जिसके विषय में कुछ कहा ना जा सके, बाखन नहीं कर पाना, नहीं बोल नहीं पाना। द्वारन का मतलब है दरवाज़ा, गुण का मतलब है गुण अवगुण का मतलब अच्छे या बुरे या फिर सही गलत। गने नहीं का मतलब है बिना विचार कर किए, यानी गिनती नहीं करना, उनके बारे में नहीं सोचना। चलित चतुर यानी चतुर का मतलब है चालाक। निचोरे यानी कि निचोड़ना। श्याम रंग का मतलब सांवला या फिर काला रंग। चुराए चित चोरा चोरी, चुराए यानी कि चुरा लेना, चित का मतलब मन हृदय, चोरा चोरी इसका मतलब चोरी चोरी। बोरत का मतलब है डुबोना यानी डूबना। निचोरत का मतलब है निचोड़ना। व्याख्या से पहले आप प्रसंग लिखेंगे। प्रसंग में लिखेंगे प्रस्तुत पद रीतिकालीन कवि पद्माकर द्वारा रचित है। इसमें कवि ने गोकुल गाँव में होली के अवसर पर की जाने वाली शरारत और मनमानी का यथार्थ चित्रण किया है। होली की मस्ती का प्रभाव सभी पर देखा जा सकता है। पद्माकर जी प्रस्तुत पद में होली के अवसर पर एक गोपी की मन भावनाओं का भी सुंदर चित्रण करते हैं।
अब व्याख्या समझते हैं। गोकुल के कुल के गली के गोप गाउन के जो लगी कछु को कछु बाखत बने नहीं। कवि पद्माकर जी बताते हैं कि होली के अवसर पर गोकुल गाँव के विभिन्न कुल अर्थात परिवार, विभिन्न परिवारों की गलियों और गाँवों में गोप अर्थात गोप अर्थात क्या ग्वाल बाल होली की मस्ती में डूबा हुआ है, यानी मस्ती में सराबोर है, डूबे हुए हैं। वह क्या कर रहे वह अपनी मनमानी करने पर तुले हैं। उनके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। अर्थात ये कब क्या बोल देंगे, कब क्या कर गुजरेंगे, इसका कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकता। जो लागी कछु कछु बाखत बने नहीं, कब क्या वो कह देंगे, कब क्या कर बैठेंगे, इसके विषय में कुछ कहा नहीं जा सकता। कहे पद्माकर परोस पिछवारन के द्वारन के दोरी गुण अवगुण गने नहीं। वे होली की मस्ती में किसी के है गुण और अवगुण को नहीं देखते हैं। गुण अवगुण यानी कि क्या सही है, क्या गलत है, इसकी परवाह वो नहीं करते हैं। और क्या कर रहे हैं? कहे पद्माकर परोस पिछवारन, परोस तथा पिछवाड़े से दरवाजों पर भाग भाग कर चले वो जा रहे हैं। कभी यहाँ कभी वहाँ, कभी पड़ोस के पिछवाड़े वाले दरवाजे से वो दौड़ के निकल जाते हैं, कभी आगे से आ जाते हैं। इस तरह से बहुत ज़्यादा शरारत ये लोग कर रहे हैं और इन्हें कुछ कोई कुछ कह भी नहीं सकता, इनके बारे में सोच भी नहीं सकते कि ये क्या कर देंगे, है ना। और किसी की बात मानने को उस वक्त ये बिल्कुल तैयार नहीं थे। कौन? ग्वाल बाल, वहाँ गाँव के ग्वाल बाल सारे मस्ती में डूबे हुए हैं, होली के मस्ती में। द्वारन द्वारन यानी कि दरवाजे, है ना, दरवाजे में आ जाते हैं कभी, तो फिर कभी पिछवाड़े से निकल जाते हैं, पिछवाड़े के दरवाजे से, और इस पर वो सही गलत बिल्कुल नहीं देख रहे हैं, किसी की परवाह नहीं कर रहे हैं। उन्हें तो बस क्या करना है, होली खेलने की धुन उन पर सवार है, तो केवल होली उन्हें खेलना है। आगे कभी क्या कहते हैं देखिए, तो लो चलित चतुर सहेली याही कोहू कहू, नीके के निचोरे ताही करत मन नाही। अब देखिए इसी दौरान एक चतुर सखी या फिर चतुर सहेली या फिर चतुर गोपी, अर्थात एक चतुर गोपी के ऊपर भी रंग पड़ जाता है और वो रंग कैसा है? श्याम रंग उनके ऊपर पड़ जाता है, यानी काला रंग उनके ऊपर भी पड़ जाता है। और इस पर उनकी एक सहेली उन्हें कहती है कि अपने कपड़े में जो रंग चढ़ गया है उसे निचोड़ने के लिए, लेकिन यह चतुर गोपी नहीं मानती है। ताही करत मन नहीं, निचोड़ने का उनका मन बिल्कुल नहीं करता है और वो मना कर देती है। फिर कहती है अपनी सहेली से, क्या कहती है कि मैं तो क्या है श्याम रंग हो तो श्याम रंग में चुराए चित्त चोरा चोरी, बोरत तो बोरियो पे निचोरत बने नाही। मैं तो श्याम रंग, अर्थात यहाँ देखिए श्याम रंग एक तो क्या है रंग, श्याम रंग के लिए आया है, लेकिन यहाँ और भी इसके अर्थ हैं, जैसे काला रंग और दूसरा क्या है कृष्ण के प्रेम का, यानी कि श्याम रंग कृष्ण के प्रेम के लिए भी इसका प्रयोग किया है। तो कहते हैं कि श्याम रंग, वैसे भी श्री कृष्ण का जो रंग है वो क्या है, सांवला है, इसलिए यहाँ श्याम रंग का प्रयोग कवि ने किया है। तो कहते हैं कि मैं तो श्याम रंग अर्थात कृष्ण के प्रेम के रंग में अब क्या है डूब गई हूँ। इस प्रेम के रंग ने मेरे हृदय को चुपचाप से चुरा लिया है, है ना। चुराए चित्त चोरा चोरी, यही श्याम रंग यानी कि श्री कृष्ण के प्रेम ने मेरे हृदय को, मेरे दिल को भी क्या चुपचाप तरीके से चुरा लिया और मुझे पता भी नहीं चला कि मेरे दिल को किसी ने चुरा भी लिया। <clears throat> और आगे कहती हैं कि इसमें क्या मैं डूब तो गई हूँ, बोहरत तो बोहरियो, बोहरत यानी कि डूबना। अब मैं इस श्याम रंग अर्थात श्री कृष्ण के प्रेम के रंग में मैं डूब तो गई हूँ, पर अब क्या है यह मुझसे निचोड़ा नहीं जाएगा। उसे डर है कि क्या है इसको निचोड़ते ही कृष्ण प्रेम से वो अलग हो जाएंगे। तो इस डर से यह चतुर गोपी नहीं चाहती हैं कि अपने जो कपड़े, उसके जो कपड़े में रंग लग गए हैं, रंग कौन सा रंग, श्याम रंग जो चढ़ गया है, उस रंग को अपने कपड़े से वो उतारना या निचोड़ के निकालना ही नहीं चाहती, क्योंकि उन्हें लगता है कि जैसे ही वो अपने कपड़े से रंग को निचोड़ेगा तो उस रंग के साथ क्या श्री कृष्ण के प्रेम से भी वो अलग हो जाएंगे। तो इस डर से कि कहीं श्री कृष्ण के प्रेम उनके दिल से उतर न जाए, इसलिए वो चाहती है कि वो इसी रंग में डूब के ही रह जाए, है ना। इस रंग से वो अलग होना ही नहीं चाहती, इसी रंग में डूबी रहना चाहती हैं। तो इस प्रकार कवि पद्माकर जी ने इस गोपी की जो हृदय की जो दशा है या फिर उनकी जो स्थिति, उनकी जो भावनाएं हैं, उसे बहुत ही सुंदर तरीके से वर्णन किया है, फिर एक तरह से उसका जो चित्रण है वो किया है।
अब आप विशेष में भी कुछ बिंदुओं को लिखेंगे। जैसे आपने पूरे पंक्ति में देखा है, यहाँ मुख्य रूप से दो दृश्यों का यहाँ बहुत ही सुंदर चित्रण कवि ने किया है। एक दृश्य तो क्या है, यहाँ के जो ग्वाल बाल है उनकी मनमानी या फिर उनके जो ऊट पटंग जो भी हरकतें हैं, बिना सोचे बिना समझे के नहीं, गुण अवगुण को बिना देखे उनके जो शरारत है उसका बहुत ही सुंदर चित्रण हुआ है। और दूसरा एक जो गोपी है, चतुर गोपी, जो कि श्री कृष्ण के प्रेम में डूबी हुई है, उनका यहाँ बहुत ही मनोरम कह सकते हैं, बहुत ही सुंदर चित्रण कवि ने किया है कि किस प्रकार वो श्री कृष्ण के रंग में रंगी हुई है और उस रंग से वो अलग नहीं होना चाहती हैं। अनेक स्थानों पर अनुप्रास अलंकार को आप देख पाएंगे। जैसे जैसे आप देखिए गली के गोप गाउन, यहाँ अनुप्रास अलंकार है। हर एक शब्द का जो पहला वर्ण है वो क्या है, ग है ना, ग से यहाँ ग का प्रयोग हुआ है तो यहाँ अनुप्रास अलंकार है। उसी प्रकार चलित चतुर, यहाँ भी क्या है, अनुप्रास अलंकार देखने को मिल रहा है, च और यहाँ भी च। और यहाँ देखिए चुराई चित्त चोरा चोरी, इधर भी क्या है, अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। और एक बात यहाँ देखिए श्याम रंग, श्याम रंग में श्लेष अलंकार है। और छात्रों, श्लेष अलंकार वहाँ होता है जहाँ एक ही शब्द में एक से अधिक अर्थ का आभास वहाँ हो, है ना, यानी श्लेष एक से अधिक अर्थ उस शब्द पे चिपके हो तो वहाँ श्लेष अलंकार होता है। जैसे मैंने पहले बताया कि श्याम रंग एक तो क्या है, काला रंग, सांवला रंग के लिए आया है, और दूसरा इसका अर्थ क्या है, कृष्ण के प्रेम का, है ना। तो यहाँ देखिए श्याम रंग का दो अर्थ निकला, इसलिए यहाँ श्लेष अलंकार आप लिख सकते हैं विशेष में। उसी तरह से पूरे पंक्ति ब्रज भाषा में लिखी गई हैं। और छंद क्या है, ये तो पिछले क्लास में भी आपको बताया है कि छंद कवित छंद है। धन्यवाद।